दोस्तों मैं आज आप लोग का ऐसा चीज दिखाऊंगा जो हमारा पुरूलिया का किसानों के लिए बहुत ही उपकरी था बहुत ही लाबदयक था वो साल में दो बार पेड़ों में पैसा फरता था आप लोग सच सकते हैं पेड़ों में पैसा परता था और गाउं द्यात का खुब पैसा कमाते थी तो मैं की सब्सक्राइब का बात कर रहा हूं समझीए थोड़ा सा दिमाग लागई नमस्त दोस्तों मेरा नाम है रहू कनक पुर्या मैं पुरूलिया का रहने वाला हूं पुरूलिया का सांस्कृती देखाने के लिए मैं हिंदी ब्लोग बनाता हूं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना पुरूलिया का सभी संस्कृत देखाने कोशिश करूं जी हां दोस्तों मैं परास पर का बात कर रहा हूं परास फूल परास फूल का परास पेड़ परास पेड़ का इंगराजी नाम है फ्लम अब दा फूरेस्ट और साइंटिपिक नाम है बोटवा मनस परेमा परास फूल को बहुत ही लोग बाहर से देखने आते हैं अमारा पुरूलिया मैनी तुूरिस्ट कम भरम कालकथ्ता एबरी इयर्थ इन मार्च तो सी दा हमार प्रिज पूल पूल क्यों परीकिन पुलीओ प्रिज पूलास फूल्व रवम् स्थरो आऊट मौन ओर दाशलाव मार्च पलास्ट्री वा नजा है बादित को बादित है दूसाया वाने याल्ड टी था लग फर्मर करोंग वहॉ फिर चौफ इएर बॉल्स दूस्ट्री रॉक stuff लॉक इंच अवा वजक गटिवेशं इस बॉलस्ट्री ल earthquake wasted once in March and one in November alarम टो और्मानी भ्हूं वी ठीज व robot re 12th a year but in the last 15 to 20 years due to drastic change in climate The lag cultivated has suffered because, excess temperature increased and rain fell decreased. This lead to the death of insects and the cultivation of lag came to an end. at present the polus tree is used as well and is of no use. lag cultivation is best done on polus tree, cool tree and kusum tree, but due to excessive temperature, lag cultivation is almost extinct. It has reduced the income of the village farmer. दोस्तों आब लोग को बता दिया क्यूं lag cultivation खतम हुआ और परास का पेड किसानों के लिए कितना उपकरी था, लेकिन ये अत्रिक्त गर्मी के कारण ये खतम हो गया. तो लूख यार, surrounding all polus tree. परास फूल को बहुत ही लोग बाहर से देखने आते हैं, हमारा प्रूलिया. परास का पेड आजकल सिर्फ दो ही काम में आता है. एक खना बनाना में जलाया जाता है, माना जलानी के रुक में, और दूसरा जंगल में अच्छा दिखता है. लेकिन दोस्तों ये पहले ऐसा नहीं था, ये पहले किसानों का ये एक लाबदायक पेड था. इसमें साल में दो बार लाग का खेती किया जाता है, लाग कल्टिवेशन किया जाता था, और किसान लोग बहुत ही पैसा कामाते थे इस परास पेड़ों से. लखा याने लखा है इनका इंग्रेज इन नाम है लखा-का इंग्लीज नाम है कोहास लखा जाता है इसलिक सब्सक्रत्ष nella गोल्डेन का चेंज में अंदर में भराड बनता है और च्विन गाम चोकलेट बनता है और केपसूल का कोटिंग बनता है दवा जो केपसूल है उसका कोटिंग बनता है डोल बनता रेल्वे एक्विमेंट और आर्म्स का एक्विमेंट बनता है लेकिन अतिरिक्त क्लाइमेट चेंज होने के कारण temperature बढ़ गया मतलब तापमात्रा बढ़ गया मना धुब बढ़ गया अतिरिक्त और बारिस कम हो गया इसी चलते लग कल्टिवेशन लख कल्टिवेशन लखा खेती खतम हो गया हमारा इधार ये पुरा खतम की धार में है ये साल में दो बार लखा खेती होता था एक अभी जिस समय परास फुला है ये मार्च एप्रिल में बैसाग में और कार्टिग में यानि नवेंबर को ये साल में दो बार किसानों को पैसा देता था और गाउं देहाते लोग बहुत ही परास पेनों से पैसा कामाते थे गुड़ बाई दोस्तों वीडियो के अधिक खतम करते हैं वीडियो जदा जदा लाइक और सस्क्राइब करें जाए हिंज जाए भारत